तो हेलो गईज कैसे हो आपसे बैहोप आप योग अच्छे होंगे दोस्तों आज की स्टूडम आपको ट्रू कॉलर के कुछ एड़न फीचर्स और ट्रिक के बारे में बताने वाला हुँ जो की काफी ज्यादा यूजफुल है काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि गईज ट्रू कॉलर को लगबग 50 करोड से जादा लोग यूज़ करते हैं आप यहाँ पर देख सकते हूँ लेकिन गईज इन में से काफी सारे लोग सिर्फ इस लिए ट्रू कॉलर को यूज़ करते हैं कि उनके पास कोई भी अन्नोन नमबर से कॉल आता है तो जो ट्रू कॉलर है बहुत ही आसानिस उसको identify कर लेता है पता कर लेता है क्या खिर यह नमबर है किसका ठीक है सिर्फ इसके लिए ट्रू कॉलर को use करते हैं लेकिन गईज क्या, आपको पता है कि ट्रू कॉलर में काफी सारे ऐसे hidden features और tricks दे गए हैं तो मैं आपसे request करूँगा कि वीडियो का पूरा जरू देखेगा और guys अगर वीडियो पसंद आए तो like, share, comment चल को subscribe जरू केज़ेगा comment box में आप comment करके ये जरू बताना कि आप किस company का phone यूज करते हूँ साथ में अपना नाम भी आप जरू लिखेगा ठीक है जिससे guys मुझे ये पता चलेगा कि जो मेरे viewers हैं वो किस company का phone यूज करते हैं और कौन-कौन हमारे वीडियो को regular देखते हैं जिससे guys मैं आपको उस phone से लेटेट ज़्यादा ज़्यादा वीडियो दे पाऊं और guys आपका फाइदा हो पाए ठीक है आप दोस्तों चलेए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपने true caller को open कर लिया है और guys आप चले मैं आपको पहले trick के बारे में बताता हूँ ठीक है guys अब आप true caller से बहुत ही आसानी से ये identify कर सकते हो पता कर सकते हो कि जिसको आप call करने वाले हो guys वो किसी call पे busy है या फिर free है आपको guys call भी नहीं करना होगा और आप बहुत ही आसानी से पता कर सकते हो कि सामने वाला बंदा अभी call पे busy है या free है या कितने टाइम पहले उसने last call किया था ठीक है इस चीज को आप बहुती आसानी से identify कर सकते हूँ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर अमित कुमार जो हमारा number है यहाँ पर 4 मिनिट पहले हमने किसी दूसरे number पर call किया था यानि 4 मिनिट पहले हमने last call किया ठीक है यहाँ पर आप यह दूसरा नंबर देख सकते हो 19 मिनट पहले इस नंबर से किसी दूसरे नंबर पर बात हो रही थी यहाँ पर आप यह वाला नंबर देख सकते हो 5 दिन पहले इस नंबर से किसी दूसरे नंबर से बात हो रही थी अब इसके बाद गईस चले मैं आपको अगले ट्रिक के बारे में बताता हूँ जो की काफे जादा यूस्फुल है ठीक है इस वाले फोन से हम यहाँ पर हेल्प लाइन पर कॉल करते हैं ठीक है तो यहाँ पर हमने हेल्प लाइन पर कॉल कर दिया है तो यहाँ पे so हो रहा है कि यह जो नंबर है इस टाइम पे वीजी है आप यहाँ पे देख सकते हो और गईस जैसे ही हम यहाँ पे call को cut करेंगे दोस्तों यहाँ पे यह जो calling का symbol है यह गायब हो जाएगा थोड़ा सा time लगेगा ठीक है यहाँ पे आपको थोड़ा से wait करना होगा यहाँ पे call हमने cut कर दिया है और आप यहाँ पे देख सकते हो जो calling का symbol था वो हट गया ठीक है इसका मतलब यह है कि एक मिनट पहले इस नंबर से किसी दूसरे नंबर पे बात हो रही थी इस तरह आप इन चीजों को पता कर सकते हो इसके बाद अगर हम इस वाले phone को यहाँ पे silent कर देंगे तब भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि यह जो नंबर है इस वाले phone को silent किया गया है ठीक है तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने इसको silent कर दिया है ठीक है तो यहाँ पे थोड़ा time बाद so हो जाएगा आप यहाँ पे देख सकते हो silent का symbol आ चुका है ठीक है यानि गैज यह number इस time पे silent mode पे है यानि phone जो हमारा है यह silent mode पे है ठीक है simply guys इसके लिए आपको यहाँ पे 3 line पे क्लिक करना होगा इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्कॉल करना है नीचे आपको एक option लेगा setting का setting को open करने के बाद guys आपको यहाँ पे एक option लेगा caller ID का दोस्तों काफी सारे लोगों के true caller में यह classic pop-up so होता है ठीक है यानि guys वो लोग क्या करते हैं कि classic pop-up को select करके रखते हैं जब भी उनके पास call आता है तो guys यहाँ पे pop-up so होता है guys जो caller screen होता है वो full screen में so नहीं होता है जो कि देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है तो simply guys आपको यहाँ पे full screen पे tick कर देना है और guys जब भी आपके पास कोई भी call आएगा तो जो caller screen है वो full screen में so होगा जो कि देखने में काफी ज़्यादा attractive लगता है अब इसके बाद guys चले हम आपको अगले trick के बारे में बताता हूँ जो कि काफी ज़्यादा useful है ठीक है आपको simply यहाँ पे three line पे click करना है और यहाँ पे आपको setting में जाना है setting में जाने के बाद guys आपको यहाँ पे एक option मिलेगा general का आपको इस पे click करना है इसके बाद guys आपको यहाँ पे नीचे scroll करना है ठीक है नीचे आपको scroll करना है नीचे आ जाना है नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक option मिलेगा call alert notification आपको इस setting को यहाँ से enable कर लेना ठीक है जब आप इस setting को यहाँ से enable कर लोगे जब भी आपके पास कोई भी call करेगा दोस्तो call आने से 3 second पहले आपको एक notification मिल जाएगा कि आपके पास एक call आने वाला है जो भी बंदा आपके पास call करेगा उसका notification आपको 3 second पहले मिल जाएगा आपको पता चल जाएगा कि यह बंदा हमारे पास call करने वाला है इसके लिए guys आपको यह वाला setting on कर लेना है अब guys हमारा जो next trick है यह काफी ज़्यादा useful है इसके लिए आपको यहाँ पे 3 line पे क्लिक करना है फिर से आपको यहाँ पे setting में जाना है setting में जाने के बाद आपको यहाँ पे general पे क्लिक करना है इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है नीचे आने के बाद guys आपको यहाँ पे एक option मिलेगा प्रोफाइल व्यू नॉटिफिकेशन गैज आपको इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर लेना है दोस्तो जब भी आपके प्रोफाइल को कोई भी ओपेन करेगा कोई भी बंदा आपके ट्रू कॉलर के प्रोफाइल को चेक करेगा गईज उसका notification आपको मिल जाएगा कि ये बंदा आपके profile को check कर रहे इस तरह गईज आप बहुत ही आसानी से पता कर सकते हूँ कि कौन-कौन आपके true color के profile को check कर रहे गईज ये काफी important setting है आपको इसको कर लेना चीए इसके बाद गईज हमार जो अगला trick है ये काफी जादा important है काफी जादा useful है ठीक है दोस्तों आप यहां से सभी के status को देख सकते हूँ यानि last scene को देख सकते हूँ सामने वाला बंदा वीजी है या free है आप इस चीज को check कर सकते हूँ गईज यही चीज आपका भी कोई भी check कर सकते है इसको आप off कर सकते हूँ और गईज जब आप इसको off कर दोगे तो कोई भी बंदा आपका last scene check नहीं कर पाएगा नहीं वो पता कर पाएगा कि आप किस नंबर पे बीजी हो कालिंग पे बीजी हो या free हो इस चीज को कोई भी check नहीं कर पाएगा दोस्तों इसके लिए भी आपको एक setting on करना होगा simply आपको यहाँ पे three line पे click करना है और आपको यहाँ पे एक option मिलेगा setting, setting पे आपको click करना है, setting पे click करने बाद guys आपको यहाँ पे एक option मिलेगा privacy center आपको इसको open करना है इसके बाद guys आपको यहाँ पे पहले number पे एक setting मिलेगा आपको इस setting को यहाँ से disable कर देना ठीक है, guys जब आप इस setting को disable कर दोगे, so other true caller user that I am busy during phone calls guys इसका मतलब यह है कि जब आप इसको disable कर दोगे, जब भी आप call पे busy रहोगे, या फिर आप अपने phone को silent कर देते हो तो दोस्तों सामने वाले को पता नहीं चलेगा, ठीक है, यानि guys वो ना आपके last scene को check कर पाएगा नहीं आपके status को जान पाएगा ठीक है, इस तरह guys आप इस setting को off करके अपने privacy को safe कर सकते हो इसके बाद guys हमारा जो last trick है यह काफी ज़्यादा useful है, काफी ज़्यादा important है इसको आपको जरूर से use करना चीए guys जब भी हमारे पास कोई भी unknown number से call आता है, तो true caller बहुत ही आसानी से उसको identify कर देता है और हमें बता देता है कि अखिर यह number किसका है ठीक है, guys अगर आप true caller में एक और setting enable कर दोगे और जब भी आपके पास कोई भी unknown number से whatsapp पे message करेगा, तो true caller उसको भी बहुत ही आसानी से identify कर देगा और आपको बता देगा कि whatsapp पे जो unknown number से message आया है वो number किसका है, guys इसके लिए आपको सिर्फ एक setting enable करना होगा आपको यहाँ पर three line पे click करना है और यहाँ पर आपको setting में जाना है setting में जानेक बाद आपको यहाँ पर general पे click करना है और इसके बाद guys आपको यहाँ पर नीचे scroll करना है नीचे आना है, messaging app आपको इस setting को यहाँ से enable कर लेना है guys जब आप इस setting को यहाँ से enable कर लोगे जब भी आपके whatsapp पे किसी unknown number से message आएगा guys उसको true color identify कर देगा और आपको बता देगा कि यह number किसका है इस तरह आप इस चीज को use कर सकते हो guys यह tricks आपको कैसे लगे comment box में आप comment करके ज़रूब बताना और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कर दो यार चैनल पे नए है चैनल को subscribe कर लो क्योंकि मैं ऐसे ही ने अप्लिकेशन से लेटे हैं वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद